Good evening friends, welcome to my YouTube channel. स्वागत है आपका मेरी आज की इस न्यू अपडेट में, जिसमें हम बात करने वाले हैं Oil India Limited की तरफ से निकाली गई जॉब अपडेट के बारे में। Oil India Limited की तरफ से रिक्रूटमेंट नोटिफिकेशन आउट किया गया है। ग्रेड फाइव की वैकेंसी रहने वाली है, जिसमें कि 2022 के लिए ये वैकेंसी निकाली गई है। ग्रेड फाइव की जो वैकेंसी रहेंगी इसमें टेंथ पास, ट्वेल्थ पास, उसके अलावा डिग्री कैंडिडेट्स भी अप्लाई कर पाएंगे फॉर्म को। सारा डिटेल में हम डिस्कस करने वाले हैं इस वीडियो में। क्या सिलेक्शन प्रोसेस रहने वाला है, एलिजिबिलिटी क्या रहेगी, फॉर्म को अप्लाई कैसे करना है, सारा डिटेल में डिस्कस करेंगे इस वीडियो में। तो वीडियो को एंड तक वॉच करें और हमारे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लें ऐसी ही लेटेस्ट जॉब अपडेट के लिए। ऐसी ही लेटेस्ट जॉब अपडेट आपको डेली प्रोवाइड की जाती है इस चैनल पर ऑफिशियल नोटिस के साथ में। तो बिना आपका टाइम वेस्ट किए करते हैं इस अपडेट को शुरू। अगर हम यहाँ पे बात करें इनके ऑफिशियल नोटिस की, तो आप यहाँ पे देख सकते हैं ये Oil India Limited की तरफ से निकाला गया ऑफिशियल नोटिस है, जिसका कि एडवर्टाइजमेंट नंबर आप यहाँ पे देख पाएंगे। उसके अलावा यहाँ पे जो वैकेंसीज रहने वाली हैं, जिसमें कि आपकी ग्रेड फाइव की वैकेंसीज रहेंगी, जिसमें आपका पे स्केल जो रहेगा वो बत्तीस हजार से लेके एक लाख सत्ताईस हजार तक आपका रहने वाला है। इसमें जो आपकी क्वालिफिकेशंस रखी गई है वो आपकी यहाँ पे टीसीएल की वन टू थाउजेंड ट्वेंटी टू की पोस्ट के लिए आपका यहाँ पे पोस्ट कोड रखा गया है। इसमें आपकी जो क्वालिफिकेशन रहेगी वो आपकी बीएससी मांगी गई है, जो कि आप यहाँ पे देख सकते हैं फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथमेटिक्स में आपकी रहने वाली है। ट्वेंटी यहाँ पे वैकेंसीज रहेंगी। यहाँ पे आपका तीन साल का एक्सपीरियंस भी आपको होना चाहिए रेलिवेंट फील्ड से। नेक्स्ट आपका पोस्ट कोड आपको दिया गया है, जिसमें कि आपकी बीएससी जियोलॉजी, उसके अलावा जियो इन्फॉर्मेटिक्स, बीए आपने जियोग्राफी से कर रखी है, अप्लाई कर पाएंगे। या तो आपने जीआईएस कर रखी है, प्रोफेशनल सर्टिफिकेट आपके पास यहाँ पे होना चाहिए मिनिमम सिक्स मंथ ड्यूरेशन का। उसके अलावा मिनिमम वन ईयर का आपको पोस्ट क्वालिफिकेशन एक्सपीरियंस भी यहाँ पे होना चाहिए। तीन आपकी यहाँ पे पोस्ट रहने वाली है। नेक्स्ट आपकी जो पोस्ट रहेगी वो ट्वेल्थ पास कैंडिडेट्स के लिए रहने वाली है, जिसमें कि आप यहाँ पे ट्वेल्थ पास कैंडिडेट हैं, उसके अलावा आपने डिप्लोमा कर रखा है जनरल नर्सिंग का, मिडवाइफरी का, तो अप्लाई कर पाएंगे। मिनिमम तीन साल का एक्सपीरियंस आपको यहाँ पे भी होना चाहिए। या तो आपने बीएससी कर रखी है, टू इयर्स के एक्सपीरियंस के साथ में अप्लाई कर पाएंगे। यहाँ पे जो पोस्ट रहेंगी फिफ्टीन पोस्ट रखी गई हैं। नेक्स्ट आपकी ग्रेड फाइव की जो आपकी वैकेंसीज रहेंगी, इसमें आपकी जो पोस्ट कोड रखा गया है, इसमें आप ट्वेल्थ पास वाले जो है अप्लाई कर पाएंगे। साइंस आपने ट्वेल्थ पास में कर रखी है तो अप्लाई कर सकते हैं। इसमें आपने बीएससी कर रखी है फूड साइंस से, न्यूट्रिशन से, मिनिमम फोर ईयर का आपको एक्सपीरियंस है, अप्लाई कर पाएंगे। या तो आपके पास में मस्ट आपका यहाँ पे तीन साल का एक्सपीरियंस है तो आप भी यहाँ पे अप्लाई कर पाएंगे। इसमें वन पोस्ट रखी गई है। नेक्स्ट आपकी पोस्ट रहेगी, इसमें ट्वेल्थ कैंडिडेट्स जो है वो आपके पास कैंडिडेट्स फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे फोर ईयर एक्सपीरियंस के साथ में। उसके अलावा आपके पास में यहाँ पे heavy motor vehicle driving licence भी आपके पास होना चाहिए, जो कि असम अरुणाचल प्रदेश से इशू होना चाहिए। तीन साल का आपको एक्सपीरियंस भी यहाँ पे होना चाहिए। सात यहाँ पे पोस्ट आपके लिए रखी गई हैं।
नेक्स्ट आपकी जो पोस्ट रहेगी इसमें आपकी जो आपके क्वालिफिकेशन मांगी गई है वो आपकी यहाँ पे ट्वेल्थ पास मांगी गई है साइंस स्ट्रीम में। इसमें आपका डिप्लोमा होना चाहिए मेडिकल लेबोरेटरी से, टेक्नीशियन से, टू ईयर एक्सपीरियंस आपके पास यहाँ पे है तो अप्लाई कर पाएंगे। फोर ईयर यहाँ पे आपकी सॉरी फोर यहाँ पे जो अब आपकी पोस्ट रखी गई है। नेक्स्ट पोस्ट जो रहेगी इसमें ट्वेल्थ पास कैंडिडेट अप्लाई कर पाएंगे। साथ में आपके पास में डिप्लोमा भी होना चाहिए। यहाँ पे टू इयर्स का आपने डिप्लोमा कर रखा है यहाँ पे मेडिकल रेडियोग्राफिक टेक्नोलॉजी का, तो अप्लाई कर सकते हैं। टू ईयर का एक्सपीरियंस यहाँ पे भी मांगा गया है। नेक्स्ट पोस्ट के लिए ट्वेल्थ पास कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं, जिसके साथ साथ में आपके पास में डिप्लोमा होना चाहिए ओटी टेक्नोलॉजी का टू इयर्स का, साथ में टू ईयर्स का एक्सपीरियंस भी मांगा गया है। नेक्स्ट पोस्ट में आप ट्वेल्थ पास कैंडिडेट्स के साथ साथ में आपके पास में डिप्लोमा होना चाहिए, certificate emergency and first aid और मिनिमम टू इयर्स का, तो अप्लाई कर सकते हैं टू ईयर एक्सपीरियंस के साथ में। नेक्स्ट आपकी पोस्ट रहेगी इसमें ट्वेल्थ पास कैंडिडेट अप्लाई कर पाएंगे, प्लस आपका आईसीयू का डिप्लोमा आपके पास में होना चाहिए, टू इयर्स का आपने यहाँ पे जो वो एक्सपीरियंस कर रखा है अप्लाई कर सकते हैं। लास्ट आपकी जो यहाँ पे पोस्ट रहेगी जिसमें कि आपका ट्वेल्थ पास के साथ साथ में आपका सैनिटरी इंस्पेक्टर का जो वो आपका वन ईयर का कोर्स होना चाहिए, साथ साथ में तीन साल का आपको एक्सपीरियंस भी यहाँ पे होना चाहिए। रिजर्वेशन का आप यहाँ पे देख सकते हैं, पोस्ट कोड वाइज आपको रिजर्वेशन दी गई है, प्लस आपकी यहाँ पे कैटेगरी वाइज आपको रिजर्वेशन दी गई है। नेक्स्ट हम यहाँ पे बात करें तो एज लिमिट आप यहाँ पे देख सकते हैं, जो एज लिमिट यहाँ पे रखी गई है पोस्ट कोड वाइज आपको एज लिमिट यहाँ पे दी गई है, जिसमें जनरल की आपकी थर्टी थ्री रहेगी, एससी के लिए थर्टी एट, एसटी के लिए थर्टी एट, उसके अलावा ओबीसी के लिए थर्टी सिक्स रहेगी। बाकी आप कैटेगरी के हिसाब से यहाँ पर आप देख सकते हैं, जो भी आपकी पोस्ट के लिए, जिस भी पोस्ट के लिए आपने अप्लाई करना है उसके हिसाब से आप आपकी यहाँ पे जो वो मैक्सिमम एज देख सकते हैं। उसके अलावा जो मिनिमम एटीन आपकी यहाँ पे एज रखी गई है वो आप यहाँ पे देख पाएंगे। बाकी जो सिलेक्शन आपका प्रोसेस रहेगा वो आपका सीबीटी टेस्ट रहेगा। सीबीटी टेस्ट के बेसिस पे ही यहाँ पे सिलेक्शन की जाएगी। यहाँ पे आपका जो सीबीटी रहने वाला है वो आप यहाँ पे देख सकते हैं, तीन सेक्शन में आपका रहेगा, जिसमें कि इंग्लिश लैंग्वेज रहेगी, जनरल नॉलेज रहेगा, जनरल अवेयरनेस रहेगी, उसके अलावा आपके Oil India Limited के आपके क्वेश्चंस रहने वाले हैं। सेकंड आपका रीजनिंग रहेगा, अर्थमेटिक न्यूमेरिकल एबिलिटी रहेगी, मेंटल एबिलिटी रहेगी, एंड सी पार्ट आपका रहेगा रेलिवेंट टेक्निकल नॉलेज आपका यहाँ पे रहने वाला है। उसके अलावा यहाँ पे बात करें तो यहाँ पर आप देख सकते हैं जो आपका ए पैरामीटर रहेगा इसमें ट्वेंटी परसेंट वेटेज दी जाएगी, बी पैरामीटर में आपको ट्वेंटी परसेंट वेटेज रहेगी, एंड जो आपका रेलिवेंट डिसिप्लिन से होगा उसमें आपको सिक्सटी परसेंट वेटेज आपकी दी जाएगी। हंड्रेड परसेंट के साथ में आपका यहाँ पे जो वो ये पेपर रहेगा, जिसमें कि आप यहाँ पे देख सकते हैं जो आपका पेपर रहने वाला है एमसीक्यू टाइप आपका पेपर रहेगा, इसमें आपका बाइलिंगुअल रहने वाला है इंग्लिश एंड असामी में, एंड टू आवर्स का आपका ये पेपर रहेगा। बाकी अदर हम यहाँ पे बात करें तो जो जो आपके डॉक्यूमेंट्स कंपलसरी दिए गए हैं वो आपका valid employment exchange registration card आपके पास में यहाँ पे होना चाहिए। उसके अलावा एडमिट कार्ड, पास सर्टिफिकेट आपके पास में होना चाहिए। बाकी आप सर्टिफिकेट यहाँ पे देख पाएंगे।
उसके अलावा हम यहाँ पे बात करें तो यहाँ पर आप देख सकते हैं जो आपका फॉर्म को अप्लाई करने का प्रोसेस रहेगा वो यहाँ पे ऑनलाइन रहेगा। ऑनलाइन मोड से ही फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे, जिसमें कि आप छब्बीस एक दो हज़ार बाईस से फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं एंड पच्चीस दो दो हज़ार बाईस जो इसकी रहेगी वो लास्ट डेट रहेगी। उसके अलावा यहाँ पे आप देख सकते हैं जो कट ऑफ डेट रखी गई है पच्चीस दो दो हज़ार बाईस यहाँ पे रहेगी। बाकी उसके अलावा यहाँ पे जो आपकी एप्लीकेशन फ़ीस रहेगी टू हंड्रेड रुपीज़ रहेगी जनरल ओबीसी कैंडिडेट्स के लिए। बाकी अदर आपके यहाँ पे जो कैंडिडेट्स रहने वाले हैं उसके लिए यहाँ पे कोई भी फीस नहीं रखी गई है S C S T E W S candidates, उसके अलावा एक्स सर्विसमैन कैंडिडेट्स के लिए तो यहाँ पे इनके लिए कोई भी फीस नहीं रहेगी। बाकी उसके अलावा आपको कुछ पूछना हो तो आप कमेंट करके भी पूछ सकते हैं। उसके अलावा आप इनकी Official Website पर जाकर भी चेक कर सकते हैं। यानी यहाँ पे जो ये वैकेंसीज रहने वाली हैं वो आपके ये कुछ एरियाज के लिए रहने वाली हैं, जो कि मैं आपको यहाँ पे बता देता हूँ। तो यहाँ पे जो आपके जो एरियाज रहने वाले हैं वो आप यहाँ पे देख सकते हैं। जो एक्सप्लोरेशन आपके एरिया रहेंगे, डिब्रूगढ़ रहेगा, तिनसुकिया रहेगा, उसके अलावा सिवास नगर रहेगा, चारदियो रहेगा आसाम एंड आपका उसके अलावा चांगलांग डिस्ट्रिक्ट रहेगा, अरुणाचल प्रदेश आपका यहाँ पे रहने वाला है। तो इन्हीं डिस्ट्रिक्ट से जो वो फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ऑल इंडिया कैंडिडेट्स में एलिजिबल नहीं होंगे फॉर्म को अप्लाई करने के लिए। तो फ्रेंड्स आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही, और आज की वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी हो वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर करें। हमारे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लें ऐसी ही लेटेस्ट जॉब अपडेट के लिए। डेली ऐसी ही लेटेस्ट जॉब अपडेट आपको प्रोवाइड की जाती हैं इस चैनल पर ऑफिशियल नोटिस के साथ में। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you, good bye, take care.